अज़े स्टुलेंट्स आज क्लास फिफ्ट करता मैं होच्वाल वोट एसने एक उसकी जो टेक्स्ट की क्वेस्टिन है उसके जो आंसर वर्क हम वो करने जा रहे हैं ठीक है तो थिंकिंग अबाउट एक्स्ट आंसर दो फालूंग कोस्टिन्स Q1. What did the wise man see while the riding? तो राइटिंग करते हुए सफर के दोरान wise man ने क्या देखा? आंसर, the wise man saw a snake sliding into the sleeping man's mouth wise man ने ये देखा, दाना आत्मी ने देखा के एक साम सोए हुए आत्मी के मूँ में जा रहा है Q2. What did the wise man do when he could not scare the snake away? तो wise man ने क्या किया है? जब उसने ये snake को साम को यह नहीं बचा सक उसके मूँ में जाने से आंसर है, the wise man took up his club and struck the sleeping man with several powerful blows. तो wise man ने क्या किया? कि उसने अपने छड़ी उठाई और सोए हुए आत्मी को उसने कुछ जर्वे मारी ने ठीक है? Q3. Why did the wise man chase the man? दन आदमी ने उस आदमी के पीछा क्यों किया? आंसर, the man, the wise man chased the man so that would vomit all things he had swallowed. उसने उसके पीछ इसने किया ताके उसको वो मुटिंग आये यानि वो कैए करे जो को उसने निकला था. Q4. Why did the man fall on the wise man's feet? वो आदमी दना आदमी के पाउं क्यों पड़ा यानि उससे मापी क्यों मांगी? Q4. Because the wise man saved his life, so he fell on his feet and called him an angel. Q4. क्योंके दना आदमी ने उसकी जिनकी को बचाई और वो उसके पाउं में पड़ गया और उसने उसको कहा कि तो में एक फिरिष्टे हो. Q4. Do you think that the wise man proved to be antigent enough to save the man's life? Q4. क्या आप भी सोचते हो कि this wise man ने यानि बहुत ज्यादा हुश्यारगी से नाई से काम लिया उसकी आदमी की जिनकी बचाने के लिए? Q4. Answer. Yes, the wise man proved to be antigent enough to save the man's life as if he had told the man about the snake, he might have died of fear. Q4. Why is man बटूर जहानत का सबूर दिया उसकी जिनकी को बचाने में अगर वो से पहली ही बिता देता के सामके बारे में तो वो आदमी यानि खौफ के वज़े से डर के वज़े से मर जाता. तो आप इस वीडियो को अच्छी तरह देखें और नोट डाउन करें, आंसर्स को और इससे याद करें, और कल के लेसन में हम grammar work करेंगे, तब तक के लिए, अल्लाहाफीस, असलाम वालीकुमें. झालीकुमें